गुड मॉर्निंग एवरीवन। लीजिए आज ना मैं बना रही हूँ हस्बैंड के टिफ़िन के लिए बिरयानी। मैंने बनाई, रेसिपी मैंने ऑलरेडी चैनल पे डाल दी है फूड फाइट पे, वहाँ पे आप चेक कर सकते हो। तो एक्चुअली अभी मेरे पीरियड्स चल रहे थे, लेकिन फिर भी बनानी ज़रूरी थी इसलिए बनाई मैंने, वरना तो बनाते नहीं हैं पीरियड्स में हम लोग, किचन में कुछ काम करते नहीं हैं, किचन में जाते भी नहीं हैं। बट ये थोड़ा सा अर्जेंट वाला काम था इसलिए करना पड़ा, इसलिए ऊपर वाले किचन में ही कर रही हूँ, नीचे वाले में नहीं। सारे मसाले वसाले सब पति देव से ही निकलवाए थे, किसी भी और चीज़ को मैंने टच नहीं किया, क्योंकि टच करूँगी तो वो सारी चीज़ें फिर वेस्ट हो जाएंगी और काफ़ी सारी जो बर्तन हैं वो भी मुझे फिर <laughs> धोने पड़ेंगे, इसलिए मैंने उतना ही टच किया जितना मैं फिर बाद में धो सकूँ। इसलिए ना इधर बस उतने ही बर्तन मैंने निकाले और मसाले वसाले सब हस्बैंड से निकलवा लिए। और फिर देखो ये मेरी बिरयानी कुछ इस तरीके से बनकर रेडी हो गई, बहुत ज़्यादा यम्मी, बहुत टेस्टी वाली, एकदम अच्छे से मेरी दम बिरयानी बनकर तैयार हो गई थी, खिली खिली। तो ये बर्तन ना मिलाने के लिए थोड़ा छोटा पड़ रहा था, लेयरिंग के लिए तो बहुत परफेक्ट था। बिरयानी, दम बिरयानी बनाई थी, दम देने के लिए ये काफ़ी अच्छा बर्तन था, बट क्योंकि चावल टूट ना जाए इस डर से फिर मैंने इसको ना बड़े बर्तन में निकाल लिया और अच्छे से फिर मिक्स किया। ये लीजिए ऐसे मैंने उंडेल दिया इसमें पूरा, और जितना भी सामान था सारा इसमें आ गया और अच्छे से फिर मिक्स भी हो गया, इसलिए बड़े बर्तन में निकाला मैंने और फिर इसको ना अच्छे से मिक्स किया ना, तो एकदम राइस एकदम खिले खिले ये बनकर रेडी हुए। सबको बहुत ही पसंद आए। हस्बैंड टिफ़िन में लेकर गए थे, वहाँ पे भी पॉटलक था तो सबने खाई ये बिरयानी, बहुत टेस्टी लगी सबको ही। और देखो एक एक दाना इसका खिला खिला बना है। तो रेसिपी अगर चाहिए तो फूड फाइट पे देख लेना, मैंने कल ही उस पर अपलोड कर दी है, वो आपको मिल जाएगी उस पर। और ये लो चलो पैक कर देते हैं। तो बड़ा एक, एक किलो का जार था मेरे पास, वो ही मैंने भर दिया। और तो देखो उनका वैसे तो ग्लास का ही है, कांच का टिफ़िन है, बट क्योंकि अभी मेरे पास कोई बड़ा ऐसा बर्तन था नहीं जिसमें मैं उनको ये टिफ़िन के रूप में दे सकूं, इसलिए मैंने फिर जो जार था मेरे पास एक किलो का वही भर कर दे दिया। और एक बड़ा बॉक्स मेरे पास था जो मैं फ्रिज के लिए यूज़ करती हूँ, उसमें मैंने उनके लिए रायता दे दिया, तो मेरा काम चल गया। वरना मैं दो दिन से सोच रही थी क्या मैं उनको किस चीज़ में डाल कर दूँगी। और फिर बिरयानी बनाने के बाद मैंने यहाँ पे बच्चों की अलमारी की क्लीनिंग करने की सोची और थोड़ा सा ना एक्चुअली और भी बहुत सारे काम किए, बीच में थोड़ा रेस्ट भी किया, क्योंकि पीरियड्स में ना थोड़ी प्रॉब्लम भी हो जाती है, कभी पेट में दर्द, कभी कमर में दर्द <laughs> है, इसलिए तो थोड़ा रेस्ट करने के बाद मैंने शाम को ये किया था एक्चुअली, तो इसलिए लाइटिंग का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था, तो मैंने <laughs> मेरी रिंग लाइट भी चलाई और थोड़ा सा फ्लैश भी ऑन किया, तब जाके थोड़ा वीडियो मेरा बना। अदरवाइज़ तो इस रूम में थोड़ा कम ही लाइट आ रही थी, शाम का टाइम हो गया था। तो बच्चों की अलमारी मैंने सोचा कि चलो क्लीन कर देती हूँ। काफ़ी कपड़े जो हैं वो डिस्कार्ड भी करने हैं, निकालने भी हैं, छोटे हो गए हैं उनको, और भरे के एकदम मतलब ऐसे कर देते हैं ना इस अलमारी को ये लोग, कपड़े एक कपड़ा निकालेंगे और दस कपड़े नीचे गिराएंगे, तो उससे ना पूरी अलमारी एक साथ ही बिखर जाती है। तो मैंने सोचा कि चलो ये तीन दिन में एटलीस्ट मैं अपनी अलमारी और बच्चों की अलमारी तो मैं कर दूँ, तो थोड़ा सा मेरे रिलीफ होगा। हालांकि अलमारियाँ तो देखो दिवाली आते आते तो फिर ये फैल जाएगी, बट एटलीस्ट मुझे एक सुकून हो जाएगा कि हाँ मैंने की। और फिर जैसे विंटर्स के कपड़े निकालेंगे, समर्स के रखेंगे, तो वापस एक बार फिर से वो क्लीन हो जाती है। तो ऐसा तो नहीं है, वो तो देखो हमें हर दस पंद्रह दिन से जचानी तो पड़ती ही है, बट डीप क्लीन हो जाने हो जाती है ना एक बार, तो ऐसे लगता है कि हाँ दिवाली की सफाई हो गई। क्योंकि डीप क्लीन तो हम जैसे जैसे टाइम मिलता है ना वैसे ही कर पाते हैं। डेली हम पंद्रह दिन पे इसको फैला के नहीं बैठ पाते <laughs> इसलिए उतना नहीं हो पाता है। जहाँ जहाँ लगता है कि ये हिस्सा गंदा हो रहा है वो हिस्सा हम साफ़ कर देते हैं, बाकी तो देखो जैसे टाइम होता है वैसे ही होता है। तो सारी जो अलमारी है वो मैंने खाली कर दी। नीचे के दो ड्रॉर मैंने खाली नहीं किए क्योंकि उनमें भी बहुत सारे कपड़े हैं, तो वो मैं बाद में देखूंगी उनमें क्या मुझे रखना है, बच्चों का क्या छोटा हो गया क्या नहीं, तो उस हिसाब से मैं उनको करूँगी। तो इसलिए अभी सिर्फ ऊपर ऊपर वाली की हैं। नीचे की एक्चुअली मैंने पहले जब जचाई थी तो अच्छे से ही थी वो, और हमें मिली एक अनवी की छुपाई हुई किटकेट, तो वो <laughs> देखो लड़ाई करने में लग गई कि वो मेरी है, उस अर्नव से पूरा लड़ाई में लगी हुई है वो। <laughs> और अर्नव इधर बैठ गया चुपचाप से, क्योंकि <laughs> वो बोल रहे हैं मैं नहीं दूंगी ये मेरी है। लेकिन फिर हम तीनों ने शेयर करके खाई, ये तीन फिंगर वाली थी <laughs> और देखो एक के ना आधी खा गई और फिर मेरे को आधी दे रही है, बट मैं भी कहाँ कम हूँ, मुझे तो पूरी की पूरी चाहिए। फिर मैं लग गई इन सारे सामान को देखने में, और ये देखो मुझे नई पजामी मिली। ये गरम पजामियाँ हैं जो कि मैंने छोटे बाबू के लिए रख दी साइड में। तो ये अर्नव के टाइम पे मंगवाई हुई थी, बट उसके लिए दो ही मैंने यूज़ की थी I think, वो बाकी रख दी थी क्योंकि वो उसकी थोड़ी छोटी आ रही थी। तो लेकिन अभी बाबू के आ जाएंगी ये, तो मैंने साइड में निकाल के रख दी कि वो आएगा तब उसको दे देंगे। और फिर मैं सारे कपड़े उनके देखने लग गई थी कि क्या क्या किस में है। और ये एक अनवी का स्कर्ट एंड टॉप शिल्पा ने दिया था और इस गर्मी में हमको मिला ही नहीं, <laughs> ये यहीं पे रह गया। तो अभी विंटर्स आने वाले तो मैं उसको बोल रही थी कि एक बार तो पहन ले, फिर अगली गर्मियों तक क्या पता फिर छोटा हो जाए तेरे, क्योंकि अभी वो एकदम से बढ़ रही है ना तो समझ में नहीं आ रहा उसके जल्दी जल्दी कपड़े छोटे हो रहे हैं। और ये रेखा दीदी का सूट है, लेकिन अनवी के ये आ रहा है तो मैंने सोचा कि इसको मैं ड्राई क्लीन करवा दूँगी और इसलिए इसको साइड में मैंने निकाल लिया ड्राई क्लीन करने के लिए। और ऐसे ही मतलब देख रही थी, अब शादी आने वाली है तो कौन कौन से कपड़े उसके सही हैं, कौन से मुझे ड्राई क्लीन करवाने हैं या कौन से छोटे हो गए, तो वो भी एक बार चेक कर लेंगे। और ये वाला सूट उसने राखी पे पहना ही था, उसकी पजामी एक्चुअली इलास्टिक डलवाने के लिए मैंने दे रखी है, उसने नाड़ा डाल दिया, बट नाड़ा उससे बनता नहीं है, इसलिए इलास्टिक डलवा रही हूँ। ये एक रेन कोट निकला जो कि हम भूल ही गए थे। क्या क्या बच्चों का रहता है समझ में ही नहीं आता, इतने कपड़े ना ठूस जाते हैं एकदम अच्छे से। और जो जो छोटा हो गया था ना, जो बच्चे अगर एकदम ही ख़राब होता है तो मैं उसको पोछे के लिए निकाल लेती हूँ, और जो थोड़ा ऐसे सही रहता है कि हाँ किसी के काम आ जाएगा तो वो मैं अलग छांट लेती हूँ। तो वो जो जो भी छोटे उनके हो रहे थे मैं अलग एक बैग में डालते जा रही थी ताकि मुझे बार बार वो फिर निकालने ना पड़े। तो वो एक अलग ही मैंने यहाँ पे एक बैग रख लिया। और जो जो मुझे लग रहा था कि ये नहीं आता है, अनवी से पूछते जा रही थी कि आता है कि नहीं आता, एक बार चेक कर लो। <laughs> और वो देखो ऊपर से ही अपना कुछ कुछ बोलते जा रहा है। और उनके दोनों की लड़ाइयाँ ही ख़त्म नहीं होती हैं, पूरा दिन लड़वा लो इनको, चाहे पूरा दिन वो लड़ सकते हैं। और ये कुछ मतलब जो हैवी गाउन होती है ना अनवी की, वो मैं ऐसे बॉक्स में ही रखती हूँ, तो वॉश करके और अच्छे से बॉक्स में रख देती हूँ ना, तो फिर सही से वो मिल जाती हैं और सही भी रहती हैं, अदरवाइज़ तो बहुत ज़्यादा स्पेस लेती हैं वो। तो टी शर्ट सारी हो गई, कुछ कुछ जो उसके सूट थे वो सब मैंने हैंगर में डाल दिए ताकि मुझे दिखते रहें। काफ़ी कपड़े उसके हैंगर में डाल दिए ताकि थोड़े बहुत दिखें तो समझ में आए हमको। ये अर्नव का है पूरा नए जो कपड़े हैं उसके, और थोड़ा अच्छे वाले जो शादी में पहन लेगा उनमें से हैं। और ये वाला सेक्शन भी देखो, मैंने न्यूज़पेपर सारे में लगा दिए हैं और अभी सारे जो भी जो जो कपड़े मैंने सॉर्ट आउट किए हैं वो मैं लगा दूँगी। तो जितने भी उसके फ्रॉक थे और सूट जो अभी लिए हैं वो सारे मैंने यहाँ पे हैंगर में लगा दिए ताकि उसको दिखते रहें और मुझे भी दिखते रहें। <laughs> तो हम एटलीस्ट पहन ले, उनको काम आए, अदरवाइज़ तो आते नहीं हैं। और ये मेरा जो ऑर्गेनाइज़र मैंने बना रखा था ना अर्नव के कपड़ों के लिए, ये भी एक्चुअली थोड़ा टूट गया है, मुझे नया बनाना पड़ेगा।
काफ़ी सही लगा मुझे इस तरीके से कपड़े रखने में। और ये इसको ना चार पाँच साल हो गए बनाए हुए और काफ़ी सही से इसमें कपड़े आ जाते हैं। तो अर्नव के नए कपड़े मैं इसी में रखती हूँ। कुछ कुछ अन्वी की भी कोई नई टी शर्ट होती है तो रख लेती हूँ। तो सारे ऐसे पता रहे, एक जगह रहेंगे तो वो पता रहेगा कि हाँ कुछ ऐसे हैं। तो ये लीजिए, देखो मैंने जचा दिए हैं यहाँ पे सारे सूट और फ्रॉक मैंने ऊपर टांग दी हैं और टी शर्ट, निक्कर, लोअर्स ये सब यहाँ पे रख दिए हैं समेट कर। स्कूल ड्रेस उसकी एक यहाँ पे है, एक बाहर वाले सेक्शन में टांग देती है और नीचे जो हैं वहाँ पे एक्स्ट्रा उनके जो सर्दियों के कपड़े भी हैं कुछ कुछ तो। और ये जो सेक्शन है वो खाली रहा है तो बच्चों के कपड़े तो जम गए। उसके बाद मैं अपने रूम में आई। कल जो मैंने सेट किया था ना अपनी अलमारी, उसमें ही मुझे ये बॉक्स मिला था जिसमें मेरी कुछ कुछ छोटी इयरिंग्स थी। और यहाँ पे देखो मैंने अपनी चांदी की पायल भी आर्टिफिशियल ज्वेलरी के साथ रख रखी हैं कि बेवकूफ़ी की हद हो रही है मेरी। <laughs> तो वो मैंने छांट कर अलग रख ली। और ये सारे ना मैं जैसे मैंने आपके साथ शेयर किया था अपना ये इयरिंग ऑर्गेनाइज़ मैंने की थी, उस हिसाब से ही मैं इनको ऑर्गेनाइज़ कर दूँगी। तो इसमें मेरी जो ये ऑक्सीडाइज ज्वेलरी है उसी के साथ में कुछ ये नेक पीस भी हैं मेरे, वो भी मैं इसमें रख रही हूँ ताकि मुझे पता रहे कि हाँ ये सारी चीज़ें इसमें हैं। और अब शादियाँ आने वाली हैं, फेस्टिवल आने वाले हैं, तो सारी जब भी मैं कोई ड्रेस पहनूँ तो उसके साथ मुझे सारी ज्वेलरी मेरी मिल जाए। और ये लीजिए, इसमें सारी जितने भी मेरी छोटी छोटे स्टड्स हैं वो मैं छांट कर इसमें रख दूँगी। अलग अलग छोटे वाले स्टड्स भी मैंने अलग अलग कैटेगरी में छांट कर रख रखे हैं, तो वैसे ही मैं इनको भी ऑर्गेनाइज़ कर दूँगी। और मुझे ये ऑर्गेनाइज़र्स बहुत ही ज़्यादा सही लगे क्योंकि इनमें सारी मेरे इयरिंग्स आ भी गए। हालांकि बड़े वाले जो इयरिंग्स हैं ना मेरे, जो झुमका और हैवी ज्वेलरी हैं जो लहंगे पे इन पे पहनी जाती हैं, उनका ऑर्गेनाइज़र आपको पता है मैंने अलग से बना रखे हैं, और लूप्स के भी हैं और वैसे झुमके के भी हैं, तो वो मेरे अलग हैं ऑर्गेनाइज़र्स। और आपको दिख ही रहा होगा कितनी सारी मेरे पास इयरिंग्स हैं, आर्टिफिशियल बहुत ज़्यादा हैं इनफैक्ट। और अभी तो इनफैक्ट मैंने काफ़ी कुछ ख़रीदा नहीं है, जो हैं उन्हीं में मैं सोच रही हूँ कि यही ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, <laughs> तो अभी मैं नहीं सोच रही हूँ नया कुछ लेने की, बट फिर भी अगर बाहर जाऊँ, दिखें और मन चल जाए तो मैं ले भी लूँ। फिर बस अर्नव और मैं पढ़ाई करने लग गए और ये था मेरा आज का दिन। I hope आपको पसंद आया हो। आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.